हेलो फ्रेंड्स, हमारी चैनल Hindi Saral Shixan में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम hindi vyakaran में द्वंद्व समास की चर्चा इस वीडियो में करेंगे। अगर आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बाजू पे दिए गए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए, जिससे हमारे नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। द्वंद्व समास hindi vyakaran. समास के प्रकार पहले देखेंगे। प्रकार समास के छह प्रकार होते हैं। पहला है अव्ययीभाव समास, दूसरा tatpurush samas, तीसरा द्वंद्व समास, चौथा bahuvrihi samas, पांचवा dvigu samas और छठा karmadharaya samas. आज हम तीसरा द्वंद्व समास की चर्चा देखेंगे। अगले दो वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड किए हुए हैं, जिसमें अव्ययीभाव समास और tatpurush samas आप देख सकते हैं। द्वंद्व समास की परिभाषा पहले देखते हैं। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। दोनों पद प्रायः एक दूसरे के विलोम होते हैं, सदैव नहीं। इसका विग्रह करने पर और अथवा या का प्रयोग होता है। तो आज हम द्वंद्व समास के उदाहरण विग्रह के साथ देखेंगे। माता पिता विग्रह होता है माता और पिता। दाल रोटी, दाल और रोटी। पाप पुण्य, पाप या पुण्य, पाप और पुण्य। अन्न जल, अन्न और जल। जलवायु, जल और वायु। फल फूल, फल और फूल। भला बुरा, भला या बुरा। रुपया पैसा, रुपया और पैसा। अपना पराया, अपना या पराया। नील लोहित, नीला और लोहित। धर्माधर्म, धर्म या अधर्म। सुरासुर, सूर या असुर, सूर और असुर। शीतोष्ण, शीत या उष्ण। यशापयश, यश या अपयश। शीतातप, शीत या आतप। शस्त्रास्त्र, शस्त्र और अस्त्र। कृष्णार्जुन, कृष्ण और अर्जुन। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और ऐसे ही hindi vyakaran के हमारे वीडियो पाने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें।